नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती sanskriti PCS प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि जानते हैं, अपना बिहार कार्यक्रम में हम लोग बिहार मेंस से संबंधित मुद्दों पर चर्चा करते हुए आए हैं। सबसे पहले हमने ज्योग्राफी विषय की चर्चा कर लिया, अब हिस्ट्री पर है। हिस्ट्री में एंशिएंट की चर्चा कर रहे हैं। आपको एक रिकैप देता हूं, आप देखिए आज के लेक्चर में हम क्या बात कर रहे हैं, magadha के प्रमुख राजवंश और शासक को लेकर के, और ये पार्ट थ्री लिखा हुआ है, तो पार्ट वन टू का जो है रिकैप थोड़ा सा कर, कर देता हूं ताकि आप चीजों को समझ जाएं। ठीक है, देखिए जैसा हमने चर्चा किया कि सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में भारत में सोलह महाजनपद कुल हुआ करता था, जिसमें से तीन महाजनपद जो है बिहार में, एक वजी जो मिथिला वाला आज का हिस्सा है, उसके बाद अंग जो कि भागलपुर मुंगेर का आज का हिस्सा है, फिर magadha का चर्चा हमने किया। magadha सोलह महाजनपद में सबसे शक्तिशाली और महत्वपूर्ण एक महाजनपद रहा, जिसमें अगर आप देखेंगे तो आज का पटना और गया वाला हिस्सा है ना, उस समय का राजगृह और आज का राजगृह जो है पांच पहाड़ियों से घिरा हुआ क्षेत्र, इसकी राजधानी हुआ करती थी। पार्ट वन में जब हम पहुंचते तो इसमें हमने देखा कि magadha के प्रमुख राजवंश और शासक में पार्ट वन में हमने तीन प्रमुख राजवंश की चर्चा किया, वंश कह सकते हैं, जिसमें एक हर्यक वंश की चर्चा किया हमने, जिसमें हमने देखा कि किस तरह से बिंबिसार, अजातशत्रु और फिर उदायन हुआ, जिसे पितृहंता वंश भी कहा गया, यानी कि बेटा जो है अपनी बाप को मार करके गद्दी पर बैठता है। जैसे कि अजातशत्रु ने बिंबिसार की हत्या कर दिया अपने पिता की और गद्दी पकड़ लिया, ऐसे ही उदायन ने क्या किया, अजातशत्रु की हत्या कर दिया अपने पिता की और फिर गद्दी पर बैठ गया। तो ये हमने देखा हर्यक वंश में। फिर हम उसके बाद जो है शिशुनाग वंश में आ गए, जहां पर हमने शिशुनाग की चर्चा किया और कालाशोक की चर्चा किया। उसके बाद हम नंद वंश में पहुंच गए थे और मन, नंद वंश में हमने कहा था कि परशुराम का द्वितीय अवतार बताया गया किसको, महापद्मानंद को, बहुत ही शक्तिशाली राजा हुआ करता था। फिर हमने धनानंद की चर्चा किया और उसके बाद हम पहुंच गए मौर्य वंश में। ठीक है, पार्ट टू में जो है हमने पूरी तरह से मौर्य वंश के विषय में देखा था, मौर्य वंश और उसमें चंद्रगुप्त मौर्य के विषय में पढ़ा, किस तरह से चाणक्य की मदद से वह घनानंद को हरा करके अपना साम्राज्य कैसे पूरे भारतवर्ष में बढ़ा लेता है। उसी में हमने अशोक की चर्चा किया, वही अशोक जो कि बाद में चल करके आप जानते हैं कलिंगा युद्ध के बाद हथियार त्याग देते हैं और फिर बुद्ध के रास्ते पर चलते हैं, धम्म और संघ के रास्ते पर चलते हैं, और अशोक जो है इतिहास में अमर हो जाते हैं और the great Ashoka, महान अशोक के नाम से जाने जाते हैं। उसके बाद उनके पुत्र दशरथ मौर्य के विषय में हमने देखा, वहां का अंतिम शासक जो है बृहद्रथ के विषय में हमने देख लिया। ये सारे चीजें हम देख चुके थे। अब इसके बाद जो है हम आगे बढ़ते हुए magadha के प्रमुख राजवंश और शासक में अब पार्ट थ्री पर पहुंच गए। मामला समझ में आ गया।
जब हम पार्ट थ्री पर पहुंचते हैं तो हम यहाँ से नए वंश की शुरुआत करते हैं और फिर यहाँ से शुरुआत होता है शुंग वंश का। चूंकि बृहदत्त जो था एक सौ सतासी से एक सौ पचासी ईसा पूर्व में इसी ने उसकी हत्या कर दिया था बृहदत्त का। उसके बाद जो है शुंग वंश की शुरुआत यहाँ से हो जाती है। रिकैप हो गया आपको, दो तीन मिनट में पुराना सारा चीज याद आ गया कि कहाँ तक हम पहुंचे हैं, है ना। जैसे कि स्त्री टू मूवी देखने गए तो स्त्री वन का रिकैप आपको करा दिया गया, बाहुबली टू देखने गए होंगे तो वन का, तो ऐसा हमने कर लिया। अब यहां से फिर से ध्यान लगा लीजिए क्योंकि महत्वपूर्ण ये लेक्चर होने वाला है। प्रश्न की अगर बात करेंगे इस सेगमेंट से, इस लेक्चर से, तो भर भर के प्रश्न पूछे जाते रहे। अभी मैं आपको पीवाईक्यू लेकर के बैठ जाइएगा, ये लेक्चर पढ़ाऊंगा, उसके बाद प्रीलिम्स का भी, प्रीलिम्स का और मेंस का दोनों में ही देखिएगा काफी प्रश्न इससे पूछे गए हैं। चलिए सबसे पहले जो हम चर्चा करेंगे शुंग वंश में, उसमें पुष्यमित्र शुंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर रहा है। एंशियंट अगर आप हिस्ट्री की बात करते हैं, बिहार से संबंधित बात करते हैं, मगध साम्राज्य की बात करते हैं, शुंग वंश की बात करते हैं। देखिए शुंग वंश का स्थापना करने का श्रेय जो है वह पुष्यमित्र शुंग को ही दिया जाता है। इसने अपनी राजधानी कहाँ बनाया? पटना, यानी कि उस समय का पाटलिपुत्र। और जैसे कि हमने देखा कि किस तरह से बौद्ध धर्म का और जैन धर्म का प्रचार प्रसार होता रहता है। अशोक भी आप देखेंगे तो एक तरह से वो ब्राह्मण व्यवस्था को ही यकीन करते थे, ब्राह्मण धर्मानुयायी ही थे, लेकिन किस तरह से बौद्ध के पीछे जाते हैं, है ना। तो ये चीजें यहाँ पर पुष्यमित्र के साथ नहीं देखने को मिलता है। पुष्यमित्र जो है वह ब्रह्मा धनाचारी ही बने रहते हैं। और इसका पता कहाँ से चलता है? अयोध्या में जो अभिलेख प्राप्त होता है उसमें यह पता चलता है कि यह व्यक्ति हिंदू धर्म को लेकर के बहुत ही एक इसकी सोच इस तरह से थी कि हिंदू धर्म का प्रचार प्रसार विस्तार किया जाए। और इन्होंने दो अश्वमेघ यज्ञ भी करवाया था। अश्वमेघ यज्ञ समझते हैं ना, एक यज्ञ होता है जिसमें आप रामायण में अगर आपने देखा होगा, रामायण का उत्तर रामायण का अगर आपने खंड देखा होगा तो उसमें इस बात की चर्चा किया गया है। उसमें देखे होंगे जो राम है वह अश्वमेघ यज्ञ करते हैं और फिर घोड़े को छोड़ा जाता है, जो भी घोड़ा पकड़ेगा उससे युद्ध करना पड़ेगा उस साम्राज्य के राजा से, जैसे लवकुश को अपने पिता श्री राम से ही युद्ध करना पड़ा। तो कुल मिलाकर के ऐसे ही कहा गया कि पुष्यमित्र शुंग जो है दो अश्वमेघ यज्ञ किया और अश्वमेघ यज्ञ अयोध्या से संबंधित रहा है, तो अयोध्या के अभिलेख के अनुसार यह पता चला है। और यहां पर देखेंगे तो भरत स्तूप का निर्माण भी कराया, सेनानी की उपाधि हासिल किया, यवनों के आक्रमण को विफल किया, सबसे महत्वपूर्ण कार्य इसके द्वारा किया गया। इसके अलावा देखिए ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको अलग से स्टार बना कर रख लीजिए। महाभाष्य के जो लेखक हुए कौन? पतंजलि, वह पुष्यमित्र शुंग का समकालीन ही हुआ करते थे। कई बार ये प्रश्न आ चुका है, ठीक है। तो ये चीजें पतंजलि को लेकर के, और शुंगाज का अगर आप देखेंगे पूरा अंपायर तो किस तरह से फैला हुआ है, जरा इस पर नजर डालिए कि किस तरह से मगध का इस क्षेत्र से यह विस्तार करता हुआ नजर आता है अलग अलग एरिया में, ठीक है। तो ये चीजें आपको ध्यान रखना चाहिए। मैप के तहत अगर आप पढ़ेंगे तो आपको चीजें और आसान हो जाएगा।
अब पुष्यमित्र शुंग के बाद जो है अग्निमित्र का शासन आता है। अब अग्निमित्र कौन है? तो पुष्यमित्र का ही पुत्र है ये। इसका उल्लेख कालिदास के मालविका अग्निमित्र में मिलता है। अब मालविका अग्निमित्र जो अगर देखेंगे, ये पुस्तक आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये जो है एक तरह से आप कह सकते हैं नाटक टाइप का है, एक्ट है। इसमें मालव राजकुमारी जो है उनका वैवाहिक संबंध किस तरह से होता है और वो आज की भाषा में जैसे कहते हैं लव स्टोरी, तो प्रेम विवाह का वो वर्णन पूरा किया गया है। इसके अलावा देवभूति की चर्चा आपको पढ़ना है। देवभूति में यह बताया गया है कि अंतिम शुंग वंश का शासक यही हुआ और हत्या जो है इसके ही मंत्री वासुदेव द्वारा कर दिया गया। बाकी बहुत ज्यादा देवभूमि के विषय में आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। यह कि अंतिम रहा राजा इसका शुंग वंश का शासक और फिर इसकी हत्या जो है वह वासुदेव के द्वारा किया गया। अब इसके बाद जो है यहाँ पर जब वासुदेव ने उसकी हत्या कर दी तब फिर कण्व वंश की स्थापना हो गई। अब कण्व वंश के विषय में हम यहाँ से जारी रखेंगे। देखिए मगध पर किस किस वंश का शासन होता हुआ आ रहा है इसको समझते हैं। इसलिए मैंने कहा था कि जो सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में 16 महाजनपद पूरे भारत में था, उस 16 महाजनपद में सबसे महत्वपूर्ण अगर एक जनपद मुझसे कोई पूछे कि आपको इसी के विषय में पढ़ना है या परीक्षा के दृष्टिकोण से कौन सबसे उपयोगी होगा, तो मैं कहूंगा भाई साहब आप मगध पढ़िए, क्योंकि यहां से सबसे अधिक प्रश्न पूछे जाते हैं, है ना। भारत के इतिहास से अगर आप खास करके एंशियंट हिस्ट्री से मगध का इतिहास हटा देंगे तो फिर भारत के इतिहास के पास एंशियंट हिस्ट्री में बहुत थोड़ा सा ही मटेरियल बच जाएगा। इसलिए बहुत अच्छे से मगध साम्राज्य को पढ़ लीजिए। वासुदेव की चर्चा करने हैं। वासुदेव के विषय में कहा गया कि जैसा कि हमने देखा उसकी हत्या करके और अपने वंश की स्थापना, कण्व वंश की स्थापना करता है, तो ये संस्थापक हुआ इस वंश का। और यह भी जिस तरह से पुष्यमित्र शुंग के विषय में हमने देखा कि ब्राह्मण धर्म को का अनुयायी था, तो वासुदेव के साथ भी यही चीज था। उसके बाद सुशर्मन की बात अगर करते हैं तो कण्व वंश का अंतिम शासक इसे कहा गया। इसकी हत्या कर सिमुक ने आंध्र सातवाहन वंश की स्थापना की। जो मगध का ये आपको कण्व डायनेस्टी दिखता है, ये वाला देखिए, ये वाला जो पूरा एरिया है ये कण्व वंश का एरिया रहा। उसके बाद जब हत्या सिमुक ने इसका कर दिया था सुशर्मन का, अंतिम शासक का, तो ये जो विस्तार हुआ था सातवाहन वाला, ये एरिया आपको आंध्र सातवाहन वंश की स्थापना की गई थी, ये ये एरिया आपको दिखेगा ये फोटो में। चलिए आगे बढ़ जाए। अब गुप्त वंश की चर्चा करें। देखिए गुप्त वंश बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से देख लीजिएगा, यहां से खूब प्रश्न पूछे गए हैं। श्री गुप्त से चर्चा करते हैं, एक एक करके लाएंगे, लेकिन जो मैं महत्वपूर्ण बताऊंगा वह चंद्रगुप्त के विषय में, खास करके चंद्रगुप्त प्रथम के विषय में, जो कि 319 ईस्वी से लेकर के 334 ईस्वी की जब हम बात करेंगे, वह एरा जो है वह देखेंगे कि बिहार के एंशियंट हिस्ट्री के हिसाब से भी, भारत के एंशियंट हिस्ट्री के हिसाब से मगध के लिए भी बहुत जरूरी हो जाएगा। ठीक है, तो चंद्रगुप्त प्रथम तक पहुंचने के लिए हमें सबसे पहले गुप्त वंश के जो श्रीगुप्त रहे हैं या फिर घटोत्कच हुए उसके विषय में थोड़ा सा अध्ययन करना पड़ेगा। देखिए श्रीगुप्त की चर्चा करेंगे तो दो ईस्वी के आसपास आपको ये जानकारी मिलेगा और इसे कहा गया कि गुप्त वंश के यही संस्थापक हुए और इन्होंने महाराज की उपाधि हासिल की। यह प्रश्न में आ चुका है। गुप्त पहले जो है कुषाणों के सामंत हुआ करते थे, मूलतः वैश्य जाति के। जो वर्ण व्यवस्था में जाति बताया गया कि ब्राह्मण होगा, फिर क्षत्रिय होगा, फिर वैश्य होगा, फिर शूद्र होगा। तो वर्ण व्यवस्था के हिसाब से अगर देखेंगे तो यहाँ पर ये वैश्य जाति के आए, तो वैश्य जाति का क्या काम है? ट्रेडिंग करना। ट्रेडिंग मतलब आजकल का शेयर मार्केट की बात नहीं कह रहा हूं, मतलब व्यापार करना है ना। तो ये व्यापार व्यापारी हुआ करते थे जाति के हिसाब से, ये चीजें। उसके बाद जो है घटोत्कच के लेकर के चर्चा करेंगे तो घटोत्कच ने महाराज की उपाधि हासिल कर ली थी। घटोत्कच बहुत इंपॉर्टेंट आपके पास पढ़ने के लिए नहीं है, श्रीगुप्त है, लेकिन इससे भी इंपॉर्टेंट हम अभी आ रहे हैं चंद्रगुप्त पे। तो ये गुप्ता एम्पायर देखिए, ठीक है, देखिए जिस तरह से चंद्रगुप्त मौर्य हुए तो चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य एम्पायर जो है पूरे भारत और भारत के अलावा जो है बाकी जगह पर भी एशिया के विभिन्न भागों में फैल गया। सिर्फ एक तमिलनाडु छोड़ देंगे और तमिलनाडु के अलावा नॉर्थ ईस्ट के कुछ स्टेट का कुछ हिस्सा छोड़ेंगे तो पूरी तरह से देखेंगे लगभग आपको ये दक्षिण एशिया में पहुंच उस वक्त मौर्य साम्राज्य का हो गया था। ठीक ऐसा ही गुप्त वंश में आपको ये काम, ये देखिए नजर दौड़ा लीजिए किस तरह से ये मैप है, ठीक है। और ये सारा मैप किसके वजह से हो पाया है, वह व्यक्ति चंद्रगुप्त प्रथम 319 से 334 ईस्वी तक की कालावधि वाले। ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है इतिहास का, ध्यान से इसको देखना है। देखिए निश्चित तौर पर हमने क्या कहा आपसे कि मैंने जब कहा हम गुप्त वंश की चर्चा करेंगे तो आपने क्या सुना मेरे मुंह से कि मैंने कहा श्री गुप्त की चर्चा किया 275 ईस्वी के आसपास, और मैंने कहा गुप्त वंश का संस्थापक ये रहा। लेकिन यहां पर देखिए क्या लिखा हुआ है, चंद्रगुप्त प्रथम, और मैंने लिखा है कि भाई गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक मैं इसे कह रहा हूं। वास्तविक संस्थापक समझ रहे हैं? उदाहरण देता हूं आपको, मैंने जैन धर्म पढ़ाया है। जैन धर्म में मैंने क्या बताया कि कुल मिलाकर के 24 तीर्थकर हुआ। मामला समझ में आ गया। पहला मैंने क्या बताया कि ऋषभदेव हुए, लेकिन मैंने जब 24वां तीर्थकर आपसे बोला तो मैंने एक लाइन बोला होगा कि जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक की बात करें तो वो वर्धमान महावीर जैन को ही माना जाता है। मामला समझ में आया? क्योंकि जैन धर्म को जिस तरह से एक सिस्टमैटिक वे में लाना हो, जिस तरह से प्रचार प्रसार करना है, उसका विस्तार करना है, ये महावीर के समय ही हो पाया। मामला समझा? उसका ही आप यहां पर प्रतिरूप कॉपी समझने के लिए रख लीजिए। चंद्रगुप्त मौर्य प्रथम की जब बात करेंगे, ये बात सच है कि यहां पर श्रीगुप्त ने यहां पर गुप्त वंश की स्थापना की, लेकिन आप देखेंगे कि बहुत बड़ी उपलब्धि में से कुछ भी शामिल नहीं है और घटोत्कच के विषय में तो और भी नहीं है। तो कुल मिलाकर के चंद्रगुप्त प्रथम जब आ जाता है, प्रतापी शासक, तो गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक किया जाता है। चूंकि प्रशासनिक दृष्टिकोण से, राजनीतिक दृष्टिकोण से देखेंगे, आर्थिक दृष्टिकोण से, सामाजिक दृष्टिकोण से, सांस्कृतिक दृष्टिकोण से या अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिकोण से देखेंगे, युद्ध कौशल की विषय करेंगे, तो चंद्रगुप्त प्रथम जो है वह बहुत अव्वल दिखते हैं इन सब चीजों में, इसीलिए इन्हें गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक कहा गया। 319 ईस्वी में गुप्त संवत की शुरुआत करने का श्रेय जाता है। उपाधि कौन सा लिया, प्रश्न पूछा जा चुका है, महाराजा धीराज की उपाधि लेता है। फिल्मों में देखते होंगे ना, महाराजा धीराज पधार रहे हैं, वैसा ही कुछ, ठीक है। विवाह बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार प्रश्न में आया है। लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से उस वक्त क्या होता था, वैवाहिक संबंध करके दो राज्यों के बीच संबंध को बेहतर करने के लिए सब किया जाता था, ठीक है। सिक्के देख लीजिए उस समय के, ये पिलर वगैरह देखिए, ये उस समय के बने हुए चीजें हैं। अब यहां पर चंद्रगुप्त प्रथम के बाद समुद्रगुप्त की चर्चा करते हैं। समुद्रगुप्त 335 से 375 ईस्वी तक का रहने वाला व्यक्ति, और गजब का समुद्रगुप्त के विषय में हम बात करेंगे। भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा गया। समुद्रगुप्त एक ऐसा शासक हुआ जिसने कभी युद्ध नहीं हारा, बल्कि कई बार तो इस बात को लेकर के डिबेट किया जाता है कि मेरा अपना खुद भी व्यक्तिगत मामला मानना है कि भारत का नेपोलियन इसे ना कहा जाए, बल्कि नेपोलियन को यूरोप का समुद्रगुप्त कहा जाए, उल्टा होना चाहिए। क्योंकि देखिए, आप जब इतिहास पढ़े होंगे, आपने वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ा होगा, ऐसे मैं मान के चल रहा हूं, ठीक है, फ्रांस की क्रांति वगैरह पढ़ा होगा, नेपोलियन पढ़ा होगा, उस समय के सामाजिक, जो फ्रांस में सामाजिक राजनीतिक प्रशासनिक ढांचा है उस सबको आपने पढ़ा होगा, मैं ये मान के चल रहा हूं। तो आपने क्या देखा, नेपोलियन को पढ़ते हुए आपने देखा होगा कि नेपोलियन कई युद्ध हारता भी है, एक तरफ से जीत करके वो जा रहा है, दूसरे तरफ से हारता जा रहा है, उसके हाथ से चीजें पिछड़ती जा रही है। अपने भाई को, संबंधियों को, शासकों को देता है कि भैया तू यहां देखना, मैं आगे जा रहा हूं जीतने के लिए, वो अयोग्य निकलता है, वो राज्य उसके हाथ से चला जाता है। तो नेपोलियन में हमने ये चीजें देखा, लेकिन ये जो समुद्रगुप्त साहब हैं, ये एक भी युद्ध पूरे जीवन में नहीं हारे। इसलिए मैंने कहा कि ये डिबेट रहता है कि भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाए या यूरोप का समुद्रगुप्त नेपोलियन को कहा जाए, ठीक है। फिलहाल आप पे छोड़ते हैं, अगर आपको एग्जाम वगैरह में देखना है तो डिबेट की बातें जरूर है, लेकिन एग्जाम वगैरह में भारत का नेपोलियन पूछा जा सकता है। Early history of India book में अगर आप देखेंगे, किताब है, उसमें ये सारी चीजें बताया गया विस्तार से। देखिए, समुद्रगुप्त का जो अन्य नाम है वह काच के नाम से भी हम जानते हैं। उपाधि जो है अप्रतिरथ पर क्रमांक कविराज का लिया, वंश का सबसे प्रतापी सम्राट कहा गया, जैसा मैंने पहले भी आपको बताया। वी ए स्मिथ का भारत का Napoleon early history of India book में आप ये पढ़ सकते हैं, इन्होंने इसको कहा है, ये समुद्रगुप्त को इन्होंने ही पहली बार कहा था कि ये भारत का नेपोलियन है। समुद्रगुप्त की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या है? प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख। यहां पर ये मैप पर आपको दिख रहा होगा, देखिए ये वाला जो है समुद्रगुप्ता पिलर एडिक्ट जो आपको दिख रहा है, ये वाला जो है, ये रेड वाला पूरा जो है ये प्रयागराज, तो उस समय का इलाहाबाद, आज का प्रयागराज यहां पर दिख रहा होगा। इसके बाद दिल्ली में भी पड़ता है। और ये जो समुद्रगुप्त रॉक एडिक्ट देखेगा, ये येलो वाला, यहां पर आपको ये देखने को मिल जाएगा। समुद्रगुप्त का अलग एडिक्ट देखने को अगर देखेंगे तो ये ब्लैक वाला, जैसे गया में भी है। उसके बाद ये जो है चंद्रगुप्त द्वितीय का पिलर वगैरह है, ये एरो वाला, चाहे वो मथुरा की बात करेंगे, उदयगिरी की बात करेंगे, सांची की बात करेंगे, ये तीनों आपको जो एकदम मैप पर लाइन से दिख रहा है, तो ये आपको उत्तर से दक्षिण या दक्षिण से उत्तर जैसा कहना चाहे वो आपको दिख जाएगा, ठीक है। ये विस्तार देख रहे हैं ना कि कैसे क्षेत्र का विस्तार है, मगध का किस तरह से इन्होंने विस्तार किया है।
राजनीतिक विजय की बात करेंगे तो आर्यवर्त के नौ राजाओं, दक्षिण के बारह राजाओं पर विजय प्राप्त किया। इक्कीस राजाओं का, इक्कीस राज्य को हराया है समुद्रगुप्त ने, समझ सकते हैं। तो इसलिए मैंने कहा कि बहुत ही पराक्रमी से माना गया। और सिर्फ ये नहीं है कि समुद्रगुप्त जो है मतलब प्रशासनिक कार्य में बेहतर थे, सैन्य शासन में बेहतर थे, राजकार्य को चलाने के लिए, ऐसा ही नहीं, बहुमुखी प्रतिभा के धनी व्यक्ति जो कहा जाता है ना, समुद्रगुप्त को माना जाता है। क्योंकि सांस्कृतिक चर्चाएं देखेंगे तो यह भी कहा गया है कि जिस तरह से हमने पहले पीछे राजाओं की बात किया कि अश्वमेध कराने का श्रेय दिया जाता है, अश्वमेध यज्ञ का, तो समुद्रगुप्त भी अश्वमेध यज्ञ कराते हैं। पृथ्वी का, पृथ्वी का प्रथम वीर इसे कहा गया, किताबों में इस बात की चर्चा किया गया है। वीणा वादन में बहुत एक्सपर्ट हुआ करते थे, यानी कि संगीत का बहुत शौकीन थे, बहुत पसंद था संगीत। समुद्रगुप्त के दरबार में देखेंगे बहुत सारे विद्वान बैठा करते थे जो विभिन्न धर्म से हुआ करते थे। मतलब अगर देखेंगे हिंदू धर्म से, बौद्ध धर्म से, जैन धर्म से बहुत बहुत सारे विद्वान आते थे। इसी में उनके दरबार में बौद्ध विद्वान वसु बंधु की भी चर्चा की जाती है। तो यह प्रश्न पहले भी पूछा जा चुका है, बौद्ध विद्वान वसुबंधु समुद्रगुप्त के दरबार में पहुंचे, यह प्रश्न फिर से पूछा जा सकता है, इस पर ध्यान रखना है। समुद्रगुप्त फिर से बता देता हूं, इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, आपको समझ में रखना चाहिए। चंद्रगुप्त द्वितीय की बात करते हैं। चंद्रगुप्त हमने पहले सबसे पहले क्या पढ़ा था इस गुप्त में, कि फिर से बता देता हूं ताकि ध्यान रहे, कि हायरार्की पता चले। सबसे पहले हमने श्रीगुप्त की चर्चा किया, फिर घटोत्कच की चर्चा किया, फिर हम चंद्रगुप्त प्रथम पर आए थे, ध्यान रखना है। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद मैंने समुद्रगुप्त की बात किया और समुद्रगुप्त के बाद हम क्या कर रहे हैं, चंद्रगुप्त द्वितीय की चर्चा करेंगे, ठीक है। यहां पर चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है, ये देखिए ये समुद्रगुप्त के बाद आता है, तो इसको ध्यान रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद 375 से 415 ईस्वी तक हम बा-, बात करेंगे। इनके विषय में क्या है कि कभी-कभी नाम बदल के आपको दिया जा सकता है, देवगुप्त पूछा जा सकता है, तो आपको समझ लेना है ये चंद्रगुप्त द्वितीय के विषय में ही कहा गया है। उपाधि परम भागवत का उपाधि लिया। प्राचीन भारतीय इतिहास का स्वर्णकाल कहा जाता है चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल को, यानी कि golden era of Indian ancient history आप इसे कह सकते हैं। तो ये आपसे काफी प्रश्न पूछा जाएगा, ध्यान रखना है चंद्रगुप्त द्वितीय के विषय में उस वक्त आपको करना है। इसका बड़ा भाई का रहा नाम क्या रहा, रामगुप्त। रामगुप्त के विषय में देखेंगे तो देवी चंद्रगुप्तम में इसका उल्लेख किया गया है कि इसका एक बड़ा भाई था जिसका नाम रामगुप्त रहा। शक विजय पर विक्रमादित्य की उपाधि लिया और पश्चिम भारत में चांदी के सिक्के चलाए। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये दोनों कि किस विजय के बाद जो है विक्रमादित्य की उपाधि इसने लिया था, तो वह शक के विजय के बाद। उसके बाद चांदी के सिक्के जो कि सिल्वर कॉइन्स की जब बात करेंगे तो भारत में ये श्रेय जाता है चंद्रगुप्त द्वितीय को और पश्चिमी भारत में ऐसा किया गया था। रूपक की जब बात करेंगे तो रूपक में देखेंगे रजत या चांदी के सिक्के जो है जारी करने वाला पहला गुप्त शासक भी यही है। इसीलिए ये जितने भी पॉइंट हैं सभी पर प्रश्न कई बार आ चुका है, आगे भी आने की पूरी संभावना है। हर एक पॉइंट अपने आप में एक प्रश्न है, तो इसको नोट कर लीजिए अच्छे से, ठीक है। देखिए किस तरह से सिक्का वगैरह यहाँ पर आपको दिख रहा है ना, तो इस तरह के चांदी के सिक्के वगैरह होते थे। प्रथम राजधानी यहाँ कहाँ पर रखा है इसने? पाटलिपुत्र, जो कि आज का पटना है, बिहार की राजधानी। द्वितीय राजधानी भी इसका रहा कहाँ पर? उज्जैन को लेकर के हम बात करेंगे, जो कि आजकल कहाँ है? मध्य प्रदेश में। देखिए इसी के दरबार में कहा गया कि नौ रत्न हुए। अब ध्यान से, यहां से यह प्रश्न खूब पूछा गया है। दरबार में नौ रत्न अलग से नोट करके रख लीजिए। उसमें एक देखेंगे कालिदास, हम लोग ये तो नाम नहीं भूल सकते हैं। दूसरा धन्वंतरी का नाम, अब आप मुझे बताते चलेंगे, ये चीजें मैं आपको नहीं बताने वाला। ये जो मैं नौ नाम अभी बताऊंगा, इस नौ नाम में कौन कौन लोग किस कार्य से संबंधित रहे। जैसे कि एक उदाहरण कालिदास के विषय में कहा गया कि कवि हैं भैया, है ना, बहुत बढ़िया कविता वगैरह लिख लेते हैं, तो ये तो कवि हो गए। ऐसे ही धन्वंतरी क्या थे, जरा बताइए कमेंट बॉक्स में। वो ऐसे ही वाराह मिहिर क्या काम करते थे, ऐसे ही अमर सिंह भी एक हुआ करते थे। तो अमर सिंह की फिर क्या काम करते थे, एक शंकु करके आपने नाम सुना होगा, एक जो है नाम आपने क्षपणक के विषय में सोचा हो, सुना होगा, और वररुचि, नौ में वररुचि भी थे, और बेताल भट्ट आपने किताबों में बचपन में कहानी वगैरह पढ़ा होगा, और एक जो है घटर्क पर। तो ये नौ नाम हुआ करते थे। आप मुझे बताएंगे ये नौ में से कौन लोग क्या काम किया करते थे। जैसे कोई हो सकता है वैद्य होंगे, कोई हो सकता है संगीत के जानकार होंगे, कोई अच्छे शासक या सैनिक हो सकते हैं, तो वो आप मुझे बताएंगे। चीनी यात्री फाहियान को आगमन की बात तीन सौ निन्यानवे से चार सौ चौदह ईस्वी जो बात, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको रखिएगा। चीनी यात्री फाहियान को लेकर के कई बार दुनिया भर के एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है, मतलब जितनी चर्चा की जाए उतना कम है। संबंधित अभिलेख की चर्चा करेंगे तो मेहरौली लौह स्तंभ लेख और उदयगिरी गुहा अभिलेख। तो मेहरौली लौह स्तंभ को लेकर के भी चर्चा किया जाता है। मेहरौली कहां पर है? ये जो मेहरौली लौह स्तंभ है ना, ये पड़ जाता है दिल्ली में। दिल्ली में अगर आप ये कुतुब मीनार वाला एरिया तरफ जाएंगे, जो कि हज खौस वाला एरिया है, कुतुब मीनार का हिस्सा पड़ जाता है, उधर से आगे फिर जेएनयू वगैरह पड़ता है, वसंत कुंज सब, उधर जाएंगे तो ये चीजें आपको देखने को मिलेगा। और उदयगिरी गुफा अभिलेख में भी ये चीजें आपको जानकारी में मिल जाएगा। अब आ जाते हैं कुमार गुप्त को, यानी कि चंद्रगुप्त द्वितीय के विषय में हमने पढ़ लिया। अब कुमार गुप्त की चर्चा करेंगे 415 से 455 ईस्वी में। तो सर्वाधिक गुप्तकालीन अभिलेख इसी के समय का मिलता है। इसमें मयूर शैली के सिक्के वगैरह देखिए यहाँ पर चलाए गए हैं। नालंदा महाविहार की स्थापना का समय जो है यही होता है। स्कंदगुप्त की चर्चा करेंगे 455 से चार सौ सड़सठ ईस्वी पूर्व। अंतिम प्रमुख गुप्त शासक, ध्यान दीजिएगा, शब्द पर ध्यान देना है भैया, है ना। शब्द क्या कहता है, क्या कहता है यहाँ पर शब्द? अंतिम प्रमुख गुप्त शासक। मैंने ये नहीं कहा है कि अंतिम गुप्त शासक, आगे आप मेरे से मत पूछ लेना, खड़े होके उंगली मत उठा देना। मैं कह रहा हूं प्रमुख शासक, यानी कि प्रतापी शासक, जिसने थोड़ा ढंग से कार्य किया होगा।
जब हम मुगल शासक की बात करते हैं तो क्या कहते हैं, औरंगजेब को अंतिम प्रमुख शासक के नाम से जानते हैं। इसका मतलब नहीं है कि औरंगजेब पे आगे मुगल साम्राज्य का अंत हो गया, उसके बाद भी कई शासक हुए, है ना, लेकिन हम कहते हैं कि भाई उतने योग्य नहीं हुए, मुगल साम्राज्य का जो अपना ओहदा हुआ करता था उसको मैच नहीं कर पाए उस लेवल को, मतलब कुल मिला के भौकाल नहीं था उस टाइप का। ऐसे स्कंद गुप्त के बाद के जो शासक आपको दिखेंगे उनका उस तरह का भौकाल नहीं था, ये यहीं पर तक था। तो अंतिम प्रमुख गुप्त शासक उपाधि क्या, क्रमादित्य का लिया। चलिए कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए विक्रमादित्य का किसने लिया था, ये क्या, क्या लिया है, क्रमादित्य। तो पहले बता चुका हूं विक्रमादित्य का उपाधि किसने लिया। स्कंद गुप्त के भीतरी स्तंभ लेख एवं जूनागढ़ अभिलेख में हूण आक्रमण की भी चर्चा बताई गई है। जूनागढ़ अभिलेख में हूणों के लिए मलेच्छ शब्द का, आजकल भी कई बात जो होता है मलेच्छ शब्द का प्रयोग किया जाता है। वर्ण में कुछ लोग अगर अपमानित करने के लिए कुछ लोगों को बोल देते हैं, लेकिन ये शब्द जो है सबसे पहले देखेंगे तो जूनागढ़ अभिलेख में पता है कि हूणों का के लिए मलेच्छ शब्द का प्रयोग किया गया था। वृषभ शैली के नए सिक्के भी इनके द्वारा चलाया गया, यह प्रश्न पूछा जा चुका है। ये चीजें पता चल गया। आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद देखिए ये जो भानुगुप्त हो गए, विष्णुगुप्त हो गए, ये उसके बाद यानी कि स्कंदगुप्त के बाद के शासक यहां से ये होते हैं। लेकिन मैंने कहा ना भौकाल इनका नहीं है, उतने प्रमुख नहीं है। एरन अभिलेख 510 ईस्वी में देखेंगे, इसी काल से संबंधित है। एरन अभिलेख में सबसे प्रमुख चीज जो है, यानी कि भानुगुप्त के विषय में एक ही चीज अगर आपको पढ़ना हो, मैं कहूंगा बस यही आपके लिए जानकारी का है कि कितने ईस्वी में ये आ, मिला अभिलेख। और दूसरा, सती प्रथा का प्रथम अभिलेखीय साक्ष्य यदि प्राप्त होता है तो भानुगुप्त के समय में ही, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद विष्णुगुप्त के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि ये बेचारा अंतिम गुप्त शासक हुआ। तो मैंने जब कहा था स्कंद गुप्त को लेकर के, तो मैंने कहा अंतिम प्रमुख शासक मतलब योग्य शासक, और यहां पर विष्णुगुप्त जो है वह सभी मामलों में ये अंतिम शासक रहा है, अंतिम गुप्त शासक। और इसके साथ ही देखेंगे गुप्त वंश की समाप्ति होती है, कार्यकाल 540 से 550 ईस्वी तक इसका रहता है। अब इसके बाद गुप्त वंश की समाप्ति, और फिर जैसा मैंने क्या कहा कि इसके बाद गुप्त वंश खत्म हो जाएगा, तो फिर नए गुप्त आते हैं विष्णुगुप्त के बाद, और इसके बाद जो है नए वंश की शुरुआत होगी विष्णुगुप्त के बाद, और वह क्या है, उत्तर गुप्त वंश। यानी कि उत्तर गुप्त का कहने का मतलब क्या होता है, जैसे पढ़ते हैं ना रामायण में भी तो पढ़ते हैं उत्तरकांड, उत्तरकांड का मतलब आखिरी फेज हम कहने लगते हैं। तो यानी कि उत्तर गुप्त वंश जो है गुप्त वंश के बाद की स्थिति की हम चर्चा करेंगे। उसमें माधव गुप्त, आदित्य सेन, उसके बाद जो है जीवित गुप्त द्वितीय की चर्चा करेंगे। ये तीन नाम जो है इसमें प्रमुख है। चलिए तो थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। माधव गुप्त की अगर चर्चा करेंगे तो उत्तर गुप्त वंश का संस्थापक इसे कहा गया, ये नाम आपको ध्यान में रखना है। हर्षवर्धन का मित्र तथा सहयोगी, सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट यही है, ठीक है। हर्ष ने इसे मगध क्षेत्र में अपना प्रतिनिधि बना करके भी भेजा था, प्रतिनिधि बनाया था।
गुप्ता एम्पायर का यहाँ पर देखिए किस तरह से स्थिति यहाँ पर फैला हुआ है, पहले भी चर्चा किया। उज्जैनी जगह इसके समय पर माधव गुप्त के समय उत्तर गुप्त वंश में उज्जैनी जगह जो है वह चर्चा में रहा और इसका एक वजह यहाँ पर हर्षवर्धन भी रहा। आदित्य सेन की चर्चा करेंगे तो आदित्य सेन जो है यह हर्षवर्धन के मृत्यु के बाद magadha के अंतर्गत एक विस्तृत साम्राज्य स्थापित करने वाला प्रथम शासक भी माना जाता है। इस लिहाज से देखेंगे तो आदित्य सेन आपके लिए पढ़ना थोड़ा सा जरूरी है। जीवित गुप्त द्वितीय की बात करेंगे तो कार्यकाल जो है 715 से 725 ईस्वी में इसका दिखता है, छोटा सा कार्यकाल ही रहता है। उत्तर गुप्त वंश का अंतिम शासक किसे कहा जाता है? इस वंश का अंत जो है कन्नौज के यशोवर्धन ने कर दिया था। तो ये सारे चीजें जो है आपको इतना जानकारी लेना है, magadha से संबंधित बातें जो है यहाँ पर ये चीजें खत्म होता है। तो कुल मिलाकर के फिर से आपको दो मिनट लगता है, मैं वापस से कर देता हूं, एक बार रिकॉल कर देता हूं, समराइज कर देता हूं, कंक्लूजन बता देता हूं। ठीक है, हमने चर्चा किया कि सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में भारत में 16 महाजनपद थे, जिसमें से तीन बिहार में, वजी जो मिथिला का हिस्सा, अंग जो कि भागलपुर मुंगेर का भी हिस्सा, और जो है magadha यानी कि magadha आज का पटना गया वाला हिस्सा, जिसकी राजधानी राजगृह उस समय आज जो है, जिससे जगह को हम राजगिरी, राजगीर के नाम से जानते हैं। इसमें हमने तीन लेक्चर लाया magadha के प्रमुख शासक राजवंश की चर्चा करने के लिए। पार्ट वन में हमने हर्यक वंश के विषय में देखा, जिसमें हमने बिंबिसार, अजातशत्रु और उदयन के विषय में पढ़ा। शिशुनाग वंश में हमने शिशुनाग और कालाशोक के विषय में पढ़ा। नंद वंश में हमने महापद्मानंद और घनानंद के विषय में समझा। घनानंद ने ही चाणक्य का अपमान किया था। चाणक्य ने कहा कि भैया अब शिखा तभी मानेंगे जब तुमको सत्ता से हटा देंगे। चंद्रगुप्त मौर्य को लेकर के आ गया, जिसने चाणक्य के मदद से मौर्य वंश की स्थापना करता है magadha में। ठीक है, आगे चल करके फिर हमने देखा अशोक की एंट्री होती है, महान अशोक बनता है, और फिर उसका जो उसी वंश का बृहदत्त जो है पुष्यमित्र शुंग ने उसकी हत्या करके किस तरह से शुंग वंश पे आया। और ये सब चीज पढ़ते हुए हम जो अब गुप्ता वंश वगैरह करते हुए हम पहुंच जाते हैं उत्तर गुप्त वंश पे। उत्तर गुप्त वंश में हमने माधव गुप्त को देख लिया, आदित्य सेन को देख लिया, और उसके बाद जीवित गुप्त द्वितीय तक की भी चर्चा कर ली। इसके साथ ही हम मान के चलते हैं कि हमने तीन बिहार में जो जनपद रहा, वजी, अंग और magadha, सबकी चर्चा कर लिया है। magadha वंश के प्रमुख शासक और राजवंश, मैं ये नहीं कह रहा हूं इतना ही थे, बीच में और भी बहुत सारे थे, लेकिन वो प्रमुख शासक नहीं थे, छोटे-छोटे कार्यकाल रहे, छोटे-छोटे काम रहे, बहुत पूछ-, पूछा नहीं जाता है। ओवरऑल आपको सब कुछ इसमें पढ़ा चुका हूं। अब कुछ ऐसे चीज लाएंगे कि स-, ये जो वंश रहा है इसके जो प्रशासनिक कार्य रहे हैं, कुछ ऐसे शब्दावलियां रहे हैं, एक दो लेक्चर में मैं उसे समेट दूंगा। ये सब काम जैसे ही हम खत्म कर लेंगे तो आप देखेंगे हम एंशिएंट से बाहर निकल जाएंगे, फिर हम मिडाइवल की तरफ चलेंगे, मध्यकालीन इतिहास की चर्चा हम कर रहे होंगे। तो आज के लेक्चर में इतना ही। अपना बेहद ख्याल रखिए। Sanskriti PCS चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने यार दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कि भैया फ्री में मिल रहा है तो आ जाओ पढ़ लो। शाम के आठ बजे प्रत्येक अल्टरनेटिव डे पर आपको ये मिल जाता है और जब तक आपका मेंस हो जाए जाता उससे पहले सारे टॉपिक मैं बिहार का करा दूंगा। ज्योग्राफी का एक एक पोर्शन करा दिया गया है बिहार से संबंधित, आप देख रहे हैं हिस्ट्री पे हम लोग लगे हुए हैं, उसके बाद हम पॉलिटी लेके आएंगे, फिर हम जो है इकोनॉमी लेकर के आएंगे, तो पूरा चर्चा कर देंगे। current affairs डेली शाम के छह बजे आपको मिल ही जाता है। तो कुल मिलाकर के बात इतनी सी है कि अपना बेहद ख्याल रखें। बिहार में बाढ़ वगैरह आ गया है, कोसी वाले बेल्ट में और बागमती वाले बेल्ट में, बूढ़ी गंडक, बागमती में नहीं शायद बूढ़ी गंडक में भी आया, तो ध्यान रखना है आप में से किन लोगों के जिले में पानी पहुंच गया है, वहां के क्या हालात हैं, हमने जरूर शेयर करें, अवगत कराएं। अपना बेहद ख्याल रखें। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you.